आज की क्लास में हम आपके साथ बात करेंगे कि किस तरीके से हम डिजाइन क्वेरी का इस्तेमाल करते हैं। जैसे डिजाइन क्वेरी पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करते ही एक क्वेरी का यहाँ पे आ जाएगा। फिर जो data है, जितने टेबल्स होंगे वो टेबल का लिस्ट यहाँ दिखेगा और यहाँ से आप अपना टेबल यहाँ पे रख सकते हैं। ठीक है, रखते ही आपको यहाँ पे टेबल आ जाएगा। तो इसमें क्या क्या देखिए, तो जितने भी टेबल के फील्ड होंगे, जितने भी उस टेबल के फील्ड होंगे उसका लिस्ट यहाँ दिखेगा। ओके,
सर।
और मुझे इसमें से अभी इसमें देखिए सबसे पहले स्टार आ रहा है। स्टार का मतलब हुआ ऑल, मुझे ऑल data चाहिए। बस मैं मंथ के अंदर ये लगाना चाहता हूँ कि जैन का data है मंथ में, और ये मंथ को विजुअल नहीं करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे हम शो पे अनचेक कर दिया। ठीक है, अब यस करते हैं, यहाँ पे क्यूरी 1 देते हैं।
Sir.
यहाँ देखिए रन करते ही आपके सामने data आ गया, लेकिन सिर्फ जैन का data आया और यहाँ पे मंथ रिपीटेड भी नहीं है। समझे? रिपीटेड ना होने के पीछे रीजन क्या है कि हमने डिजाइन क्यूरी में यहाँ पे व्यू हटा दिया।
Sir.
अगर मैं व्यू पे क्लिक करता तो लास्ट में आपका जैन भी दिखता, लास्ट में यहाँ पे आपका जैन भी दिखता। दिख रहा है सर? एक सेकंड दीजिएगा।
हाँ।
हेलो जी, हेलो बताइए, बोलिए। नहीं, एसक्यूएल सर्वर सिखाते, पीएल एसक्यूएल सिखाते।
तो यहाँ पे आपको मतलब कि यहाँ पे सिर्फ ये दे दीजिएगा, स्टार दे दीजिएगा, तो आपका सिर्फ स्टार ऊपर शो होगा, मतलब कि ओवरऑल data, not star, मतलब overall data show, right sir.
Sir.
अब मुझे मतलब कि पूरा ओवरऑल नहीं चाहिए, कुछ पर्टिकुलर टेबल चाहिए। वहां पे हम जो है इसके जगह पे इसको डिलीट करते हैं, यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे कि मुझे आईडी चाहिए, मुझे यहाँ सिलेक्ट भी कर सकते हैं, यहाँ से डबल क्लिक भी करेंगे तो आ जाएगा। मंथ चाहिए, इनकम सोर्स चाहिए, ऑर्डर चाहिए, सिटी चाहिए, ओके। तो उस हिसाब से फिर यहाँ पे data शो करेगा, राइट सर।
सर। सर ये तो नॉर्मल मतलब क्वेरी हो गया। अभी क्वेरी में जा करके कुछ नीचे फॉर्मूला लगा के उसको।
मैं वन बाय वन मैं वो सब बताऊंगा, स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा सर, ठीक है ना।
हाँ। सर।
तो इसमें दो चीज हो गया, पहला कि आप इसमें अपने हिसाब से फील्ड रखें या ओवरऑल रखें, दूसरा शो, जिसके शो पे क्लिक करोगे वो शो आपको दिखेगा, तीसरा क्राइटेरिया कि आपको क्राइटेरिया में जो लगाना है वो लगा सकते हैं, राइट।
सर।
लेकिन हम चाहते हैं कि जैसे मैं रन करूं, रन करते ही मुझसे क्राइटेरिया पूछे, जैसे ही रन करूं, रन करते मुझसे क्राइटेरिया पूछे, जो मैं क्राइटेरिया डालूं उस हिसाब से दे, समझे, इनपुट बॉक्स टाइप का। तो उसके लिए आपको यहां पे लिख दीजिए स्क्वायर ब्रैकेट में एंटर मंथ here, ठीक है,
सर।
और स्क्वायर ब्रैकेट को यहाँ पे क्लोज कर दीजिए, बड़ी ब्रैकेट, और यहाँ पे हम सेट करते हैं। अब क्या होगा कि जैसे ही हम अपना क्यूरी रन करेंगे, पहले पूछेगा मंथ, मंथ में मैं दे दिया 5, और जैसे ही ओके करूंगा आप देखेंगे सिर्फ 5 का data आया, समझे,
सर। हाँ सर।
क्लियर है।
सर।
अब आपका कुछ दिन पहले क्वेश्चन था कि हम फॉर्म से चाहते हैं, बोलिए। अब मेरे में पास सिटी डालो, जैसे नागपुर, कानपुर, ऐसे डालो, दिल्ली, पुणे, ऐसे डालो। तो हम चलते हैं फॉर्म पे, ठीक है ना।
सर।
तो हम यहाँ पे फॉर्म पे आते हैं। एक मिनट, हमने सेलेक्ट कर रखा है, हटा देता हूँ उसको। डिजाइन फॉर्म पे, डिजाइन फॉर्म पे आया और हमने यहाँ पे इसको बड़ा करता हूँ और यहाँ पे हम कॉम्बो बॉक्स दिख रहा है आपको, कॉम्बो बॉक्स यहाँ ड्रॉ करते हैं।
सर।
जैसे कॉम्बो बॉक्स ड्रॉ करेंगे ये आ जाएगा कि क्या करना है। तो हमने यहाँ पे बोला कि I want to type, मैं टाइप करना चाहता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मंथ हम टाइप कर देते हैं, जैन, सॉरी बैक करता हूँ, जैन, फैब, सॉरी बराबर क्यों हो रहा है, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, जुलाई की स्पेलिंग गलत है, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ठीक है। फिर नेक्स्ट एंड फिनिश। अब इसका नाम प्रॉपर्टीज में जाता हूँ और इसका नाम रख देता हूँ मैं कॉम्बो जीरो है ना, तो यहाँ ऑल पे आइए और यहाँ नेम कॉम्बो जीरो के जगह पे मैं यहाँ पे इसका नाम रख देता हूँ सिटी, ठीक है। नाम दे दिया अपने हिसाब से और यहाँ पे लिख देता हूँ सेलेक्ट सिटी।
सर।
नहीं सर, नोएडा वाला पोस्ट है, पोस्ट, ठीक है सर। और अब यहाँ पे हम आते हैं, डिजाइन करते हैं बटन, ठीक है।
हाँ सर। सर।
बटन डिजाइन किया आपको नोएडा का हो तो दूसरा से ले लो, गुड़गांव में गूगल पर सर्च करो टॉप सिटीज इंडिया।
और फिर यहाँ पे हम आते हैं मिसलेनियस में, रन क्यूरी, नेक्स्ट, और क्यूरी 1 जो है हमारा है उसको सिलेक्ट किया और नेक्स्ट, और यहाँ पे टेक्स्ट में आते हैं और यहाँ पे लिखते हैं गेट data. ठीक है sir,
Sir.
Next and finish. और यहाँ पे हम यस करते हैं और यहाँ पे हम सिटी या सिटी हम दे देते हैं, ठीक है ना। सिटी में CITY, CITY, ठीक है सर।
सर।
अब आते हैं क्यूरी में, राइट क्लिक डिजाइन। अब यहाँ जहां पे हमने एंटर मंथ किए हुए हैं ना, राइट सर, इसके जगह में यहाँ पे लिखेंगे फॉर्म्स, फिर देंगे सेमी कॉलन, कौन सा फॉर्म, सिटी फॉर्म, फिर देंगे semi colon list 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 city, और यहाँ पे सिटी सिलेक्ट कर, समझे,
Sir. सर।
ठीक है सर। तो हमने इस क्यूरी को अपने सिटी वाले फॉर्म से लिंक कर दिया एंड यस करता हूँ।
हाँ सर।
अब सिटी पे आता हूँ और यहाँ हम रन जैन को सिलेक्ट करते हैं, then get data, आगे से बढ़ेगा data सर।
हाँ सर।
मैं यहाँ पे मार्च करता हूँ, गेट data, मार्च का data क्यों नहीं आया, एक मिनट इसको बंद करना होगा, हाँ गेट data मार्च का data, हाँ बंद क्लोज करना होगा सर, ठीक है सर।
सर। हाँ सर।
तो इस तरह से हम फॉर्म को लिंक करते हैं किससे, क्यूरी से, और क्यूरी को लिंक करते हैं फॉर्म से।
बटन। सर।
तो दो तरीके बताया, एक हुआ कि आपको इनपुट बॉक्स चाहिए तो इनपुट बॉक्स का यूज कर सकते हैं, ठीक है,
सर।
और दूसरा हम फॉर्म का इस्तेमाल किए तो फॉर्म का इस्तेमाल कर सकते हैं, समझ गए।
हाँ सर। यही वाला सेम सर वीवीए कोड से भी हो सकता है ना?
वीवीए कोड में हाँ नहीं, हाँ हो सकता है, फिर वीवीए कोड में कोडिंग करनी पड़ेगी सर। वीवीए कोड में जैसे कि क्या करना होगा बताता हूँ आपको, मैं यहाँ पे राइट क्लिक करके डिजाइन पे जाता हूँ, वीवीए कोड में फिर हमें इसकी क्यूरी रन करनी पड़ेगी, ये देखिए, ठीक है सर,
सर।
समझे,
सर।
हाँ ऐसी रन करना। तो अभी आप, हाँ हाँ कोडिंग के अंदर पूरा कोड, ठीक है।
इस तरह से लिखना पड़ेगा। सर।
तो सर इसकी कीजिए प्रैक्टिस, कल हम आपके साथ बातचीत करेंगे मल्टीपल कंडीशंस के ऊपर, ठीक है।
ठीक है।